हरिओम, आप लोगों का maya graphics में स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को Blend tool को यूज़ करके कैसे Logo बनाना है उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी एक सर्कल ले लेता हूँ पहले। अभी इस सर्कल को क्या ऐसे राइट में ला के राइट क्लिक करता हूँ तो कॉपी हो गया, डुप्लीकेट हो गया। सो अभी इसको स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करता हूँ तो फिल हो गया। अभी इसको क्या ऐसे डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद फिर इसको थोड़ा एक लाइट शेड देता हूँ। सो इसको आप क्या करो, इधर क्या है इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ। इंटरेक्टिव फिल टूल लेके ऐसे ऐसे नीचे तक ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ और इसका कलर क्या है ऐसे एक ब्लैक दे देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया। क्या एक बीच में एक लाइन कर लेता हूँ, ऐसे आप एक लाइन ड्रॉ कर लो। लाइन ड्रॉ करके लाइन का थिकनेस जो है इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, एक फोर पॉइंट बोल देता हूँ। फोर बोलो नहीं तो क्या है अभी एट बोलता हूँ। लाइन को और इस शेप को दोनों सिलेक्ट करके बी और सी बोलता हूँ तो ऐसे बॉटम सेंटर में आ गया। अभी इस लाइन को क्या है कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलता हूँ। थोड़ा ऐसा बड़ा चाहिए तो ऐसे बड़ा कर लो आप। सो इसको क्या है अरेंज में जाके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलता हूँ। बोलने के बाद इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लो। शेप टू लेके इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके प्लस बोलना है तो बीच में एक पॉइंट आ जाता है। एक बार आप बाहर क्लिक करके बाद में क्या करो, इसको डबल क्लिक करो तो पॉइंट डिलीट हो जाता है। तो ऐसा हो गया। सो अभी इन दोनों को क्या है ऐसे कंट्रोल जी बोलो, ग्रुप हो जाता है। ग्रुप करने के बाद इसको क्या है ऐसे एक 60 डिग्री ऐसे रोटेट कर लेता हूँ। रोटेट हो गया, 60 डिग्री इधर बता रहा है आपको। अभी इसको क्या है कंट्रोल के साथ ऐसे लेके फ्लिप कर लेता हूँ। जैसे मैं इधर लेके आता हूँ तो ऐसे फ्लिप होता है कंट्रोल के साथ। माउस को राइट क्लिक करना है तो कॉपी हो गया। अभी कंट्रोल के साथ थोड़ा इसका गैप कर लेता हूँ बीच में। सो अभी इन दोनों को आप सिलेक्ट करो, दोनों को सिलेक्ट करके ऐसे ग्रुप कर लेता हूँ। ग्रुप करके अभी मैं क्या करता हूँ इसको और एक, एक डुप्लीकेट करो करके इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ ऐसे छोटा करके। अभी क्या है Blend tool से इसको और इसको ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ। तो अभी ये क्या है ऑब्जेक्ट ब्लेंड हो गया। ब्लेंड होने के बाद अभी इसमें स्टेप्स थोड़ा ज़्यादा है, ट्वेंटी है, सो टेन एट ट्वेल्व रख लेता हूँ, थोड़ा कम कर लिया मैंने। बाद में क्या है एक सर्कल लेता हूँ ऐसे कंट्रोल के साथ ऐसे सर्कल ले लो आप। सर्कल लेके इसको अभी मैं क्या करता हूँ ऐसे ओपन कर लेता हूँ। कंट्रोल के साथ ऐसे ले लो तो स्ट्रेट लाता हूँ। स्ट्रेट ला के ऐसे हाफ पोर्शन आया। अभी इधर थोड़ा ऐसे ऐसे ले लेता हूँ, एक फिफ्टीन डिग्रीज आ गया ये। अभी क्या है इसको ओपन करो बोलता हूँ। ये क्या है अभी क्लोज्ड है, अभी ये क्लोज करो है, इसको इधर क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाता है वो। सो इसको क्या है कन्वर्ट टू कर्व बोलता हूँ। कंट्रोल क्यू बोलने से कन्वर्ट टू कर्व हो गया। ये जो ब्लेंड किया हुआ जो ऑब्जेक्ट है इसको माउस राइट क्लिक से ऐसे होल्ड करके लेके आना है, लाके इसमें छोड़ देता हूँ। छोड़ने के बाद fit blend to path करके आता है। ये, ये क्या हो गया, उस पाथ को फिट हो गया। इसमें और एक, एक तरीका भी है, आप क्या है ऐसे इसको ये सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आप क्या है इधर पाथ प्रॉपर्टीज करके इसको क्लिक करके आप न्यू पाथ बोल के ऐसे आप इधर भी ऐसे क्लिक कर सकते हैं।
ऐसा भी क्या है आप ब्लेंड कर सकते हैं। ब्लेंड करने के बाद ये जो लास्ट वन है इसको क्या है ऐसे एक रोटेट कर लेता हूँ, इसे एक 75 डिग्री रोटेट कर लिया मैंने। ओके, अभी इसको क्या है, इसको और एक बार क्लिक करके इसको भी क्या करो आप थोड़ा ऐसे रोटेट कर लो। ये रोटेट हो गया। इतना रोटेट होने के बाद ऐसे बीच में आप इधर सेलेक्ट करो। ऐसे क्या है, बीच में ऐसे सेलेक्ट करने से क्या होता है, ये प्रॉपर्टीज एक्टिव हो गए। ओके, एक एक बार क्या होता है आप क्लिक करते हो तब नहीं दिखता है, अगर नहीं दिखा तो और एक बार दूसरे लीव्स पे आप क्लिक करो तब वो दिखता है। बाद में इधर क्या है, मैं इधर इसका मोर ब्लेंड ऑप्शंस करके है इसमें आता हूँ। इसमें आके आप क्या करो, रोटेट ऑल ऑब्जेक्ट्स करके है इसको क्लिक करो तो ऐसे रोटेट हो जाता है। सो इसमें आपको स्टेप्स कम ज़्यादा चाहिए तो आप क्या इधर ऐसा कर सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है, ऐसे इसमें शेड्स भी आप दे सकते हैं, क्लॉकवाइज ब्लेंड करके हैं। ओके, और इसमें क्या है, कंट्रोल क्लॉकवाइज करके हैं, अलग अलग शेड्स आप दे सकते हैं। अभी मैं ये शेड देता हूँ, देखिए अभी इसमें क्या है, इसमें स्टेप्स अब थोड़ा छोटा करना है तो छोटा भी कर सकते हैं आप। ये थोड़ा बड़ा लग रहा है, इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और इसको भी क्या करो आप थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। इतना छोटा करने के बाद इसमें और थोड़ा स्टेप्स आप बढ़ा सकते हैं। इसमें क्या करता हूँ, इधर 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 क्लिक करके आप क्या ऐसे स्टेप्स आपको जितना चाहिए उतना स्टेप्स आप रख सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। इसमें आप क्या है, ये जो लाइन पे है ये और एक एक लीव्स आपको इधर चाहिए अभी। सो इसको क्या है, आप ऐसे ही ड्रैग करेंगे तो उसी पाथ पे पीछे आता है और डिस्टेंस सब जगह सरकता है वो। ओके, ये आपको समझ में आ गया। सो इसको क्या है, थोड़ा आगे लेता हूँ इसे, इसको आप सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके थोड़ा ऐसे आगे ले लो तो उस पाथ के साथ ही आता है वो। तो ऐसा लेके इसमें क्या है, ऐसे इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ। अभी और एक एक लीव्स चाहिए था मुझे, तो इसको क्या है, ऐसे इसको अनग्रुप करके कंट्रोल यू बोलने से क्या हो गया, अनग्रुप हो गया। इसको क्या है, ऐसे रोटेट कर लेता हूँ, ऐसे रोटेट करके इसको नोड को ऐसे लेना है, इस नोड पे लाके ऐसे स्नैप कर देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, ये आप और थोड़ा आपको पीछे चाहिए तो ऐसे पीछे ले सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। और डिस्टेंस आप इधर भी आप कर सकते हैं। अभी देखो इधर मैं और एक एक बताता हूँ आपको। इधर सेलेक्ट करके जैसे ये ब्लेंडिंग ऑप्शंस का आता है, इधर भी क्या आपको ऑब्जेक्ट एंड कलर एक्सेलरेशन करके है, इसमें क्लिक करके आप क्या है इधर स्क्रॉल कर सकते हैं। इसके ऊपर आके माउस से ऐसे स्क्रॉल कर सकते हैं, ऊपर नीचे ऐसे कर सकते हैं आप। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, अभी ये क्या है, ऐसे सेंटर में है, सेंटर में रखता हूँ। सेंटर में रख के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक बार ऐसे क्लिक करो, टोटल ऑब्जेक्ट सिलेक्टेड है, इसको कंट्रोल के साथ ऐसे क्या है इधर ऐसे घुमा लेता हूँ। ओके, अगर आपको इसमें और थोड़ा डिस्टेंस वगैरह चाहिए तो अभी देखो ये क्या है, लाइन थोड़ा ठीक से नहीं आया है, लाइन में क्या है थोड़ा एंगल, एंगल आप इधर बना सकते हैं। अभी इसको एक बार डिलीट कर लेता हूँ। इसमें क्या है, इसका एंगल और थोड़ा बना लेता हूँ ऐसे, ओके, अब जैसे एंगल आप क्रिएट करते हो उस हिसाब से वो आ जाता है। ओके, अभी देखो गैप ठीक से आ गया। ओके, अगर ये लाइन का थिकनेस आपको थोड़ा बड़ा करना है तो इसको एक बार क्लिक करो आप, क्लिक करके लाइन का थिकनेस थोड़ा बड़ा कर लो ऐसे। ओके, अभी क्या है एक फोर पॉइंट बोल देता हूँ, थोड़ा लाइन का थिकनेस बड़ा हो गया। इसको इधर क्लिक करो, ब्लेंड को क्लिक करो, ऐसे टोटल ऐसे इसको सिलेक्ट करना है तो टोटल ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो गया। इसको कंट्रोल के साथ ऐसे लेके राइट क्लिक कर दो तो ये सेम कॉपी आ गया। ओके, सो अभी इसको क्या है ऐसे इसको क्लिक करके कंट्रोल के साथ ऐसे थोड़ा राइट में लेता हूँ। ओके, इधर आपको कुछ ये करना है तो आप और एक आप डिज़ाइन आप कुछ Logo वगैरह है तो ऐसा रख सकते हैं। अभी के लिए क्या है ऐसे इसको मैं एक सर्कल लेता हूँ इधर, इसको एक सर्कल लेके इसी में क्या है एक फाउंटेन फिल करके आता है, इसमें आता हूँ इधर, इसको इधर रख के अभी क्या है इधर फाउंटेन फिल करके है, इसमें क्या है आप लीनियर है, इसको रेडियल रखता हूँ। रेडियल रख के इसमें क्या है नंबर ऑफ प्रीसेट्स करके है, इसमें बहुत सारे प्रीसेट्स रहेंगे। ओके, इसमें आपको कौन सा चाहिए वो सिलेक्ट करके अभी क्या है कोनिकल है, इसको रेडियल रखता हूँ, रख के इसको ओके बोल देता हूँ। यानी उस डिज़ाइन पे वो क्या है ऐसे मैच होता है, तो इसको आउटलाइन नहीं चाहिए तो आउटलाइन निकाल दो आप, इसे रख के कौन सा भी आपका ये है तो आप रख सकते हैं। और इसका थोड़ा एंगल भी आपको चेंज करना है तो ऐसे घुमा भी सकते हैं आप। इसको क्या है इन सबको सिलेक्ट करो आप, अभी इन सबको सिलेक्ट करके अभी क्या करता हूँ, जो इसका पोएट पॉइंट है इस पोएट पॉइंट को ऐसे इस सर्कल के बीच में रखता हूँ, रख के क्या है आप इसे घुमा सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है ऐसे ये इस पोर्शन को डिलीट करता हूँ। कि इसको सिलेक्ट कर लो आप, सिलेक्ट करके शिफ्ट के साथ इसको भी सिलेक्ट करना है, ये एक सिंगल यूज़ है, इसको ला के ऐसे राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने से क्या हो गया, कॉपी हुआ। इसको क्या है कंट्रोल के साथ ऐसे स्पेस दे दो थोड़ा। ओके, स्पेस दे के इसको बीच में रखना है तो ऐसे सेट कर सकते हैं आप। ओके, इस तरह क्या है Blend tool में आप बहुत सारे क्रिएटिव वर्क आप कर सकते हैं। अगर इसमें आपको आउटलाइन नहीं चाहिए तो आप क्या है ऐसे सब सिलेक्ट करके आउटलाइन आप निकाल सकते हैं। इसको क्या है बाहर का जो आउटलाइन है उसको निकाल दिया मैंने। अगर इसमें आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।